Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों ट्वेंटी थर्टीन में जब चाइना ने Belt and Road Initiative launch किया तब उसके साथ एक मेजर जियोपॉलिटिकल चेंज को भी इनिशिएट किया गया। ये multi billion dollar infrastructure project शायद दुनिया की सबसे एम्बिशियस और एक्सपेंसिव प्रोजेक्ट है, जो इंटरनेशनल सिक्योरिटी को भी ग्रेटली अफेक्ट करेगा। इस प्रोजेक्ट के अंडर ग्लोबल ट्रेड पे बढ़ते डिपेंडेंस के चलते रोड, रेलवेज और sea networks Chinese security calculations में प्रोमिनेंटली फीचर करने लगे हैं। इस मामले में एक मेजर प्रॉब्लम जो सामने आ रही है वो है malacca strait, दुनिया का सबसे बिजिएस्ट वाटरवे जहां ब्लॉकेड्स और पायरेसी का थ्रेट बना रहता है। मलेशिया, इंडोनेशिया और सिंगापुर के बीच पैसिफिक और इंडियन ओशन को लिंक करता हुआ ये narrow sea lane world trade का पच्चीस परसेंट कैरी करता है। और चाइना के लिए ये एक क्रूशियल पैसेज है क्योंकि लगभग अठहत्तर परसेंट चाइनीज एनर्जी सप्लाईज यहाँ से गुजरते हैं। यहाँ तक कि नेवल ब्लॉकेड को लेकर चाइनीज वल्नरेबिलिटी और उसके लैक ऑफ ऑल्टरनेटिव्स के चलते इसे मलक्का डायलेमा का भी नाम दिया गया है। वैसे तो मलक्का डायलेमा कोई नया इशू नहीं है, लेकिन चाइना के बढ़ते रिसोर्स नीड और एक्सपोर्ट मार्केट्स का एक्सेस उसके इस स्ट्रेटेजिक कंसर्न को और भी इमीडिएट बना देता है। एक ऑप्शन जो चाइना काफ़ी समय से एक्सप्लोर कर रहा है वो है सदर्न थाईलैंड में एक नए वाटरवे का कंस्ट्रक्शन। क्रा कैनाल नाम का ये प्रपोज चैनल अगर बन गया तो इससे चाइना अंडमान सी और इंडियन ओशन को ईजिली एक्सेस कर पाएगा। यही नहीं, ये कैनाल चाइना और यूरोप के बीच डिस्टेंस को बारह सौ एन एम तक कम कर देगा, जिससे शिपिंग कंपनीज का एक्सपेंडिचर काफ़ी घट जाएगा। कई एक्सपर्ट्स का कहना है कि इस प्लान के थ्रू चाइना एशिया में पनामा कैनाल का इक्विवेलेंट बनाना चाहता है। पनामा कैनाल अटलांटिक और पैसिफिक के बीच एक डायरेक्ट लिंक है, जिसे यूज कर शिप्स अपने जर्नी में लगभग आठ हज़ार नॉटिकल माइल सेव करते हैं। नाइनटीन फोर्टीन में ओपन किया गया ये कैनाल एक इंजीनियरिंग मार्वल और दुनिया का एक मेजर ट्रेड एसेट माना जाता है। चाइना के मुताबिक ऐसा ही एक डायरेक्ट लिंक एशिया में उसके स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को सिक्योर करने में मदद करेगा। तो आखिर कैसे चाइना क्रा कैनाल को डेवलप करने की सोच रहा है? क्या ये सच में पनामा कैनाल का एक इक्विवेलेंट बन पाएगा? आज के इस वीडियो में हम इन्हीं सवालों पर चर्चा करेंगे। पर दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो यूपीएससी मेंस एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से रेलेवेंट है और इस टॉपिक से जुड़े हुए सवाल यूपीएससी जीएस टू के इंटरनेशनल रिलेशन सेक्शन में पूछे जा सकते हैं। तो बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन।
दोस्तों, मेरा नाम है आदर्श गुप्ता, स्वागत है आपका studyiq I A S में। मैं इस बात को दावे के साथ कह सकता हूं कि आज से कुछ साल पहले जब यूपीएससी एस्पिरेंट्स यूपीएससी की तैयारी करने के बारे में सोचते मात्र थे तो उनसे ज़्यादा मानसिक तनाव उनके घर वालों को हो जाया करता था।
क्योंकि यूपीएससी के तो मानो जैसे पर्यायवाची शब्द हो गए थे दिल्ली के करोल बाग और मुखर्जी नगर जैसे इलाके। महंगी फीस, कोचिंग में आने जाने का टाइम और घर से अलग रहने का मानसिक तनाव अलग। पर इस सब के बावजूद स्टूडेंट्स के पास कोई और ऑप्शन नहीं होता था। पर आज इन सारी समस्याओं का समाधान study I Q I A S ने ढूंढ निकाला है। नौ सौ प्लस आवर्स का live content, hand written notes, daily current affairs का रिवीजन के लिए material, one to one mentorship, ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे के डिस्काउंटेड प्राइस पे अगर आप एजी लाइव कूपन कोड का यूज करते हैं। बैचेस की शुरुआत eleventh July morning eight A M से हो रही है। तो अब आप भी पूरे देश के एस्पिरेंट्स के साथ कहिए कि तैयारी हुई अफोर्डेबल studyiq के साथ। इस बैच से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको पिन कमेंट में मिल जाएंगे।
बाकी सभी अपडेट्स के लिए आप मुझे मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी में अगर एक शिप को अमेरिका के वेस्ट कोस्ट से ईस्ट कोस्ट या यूरोप जाना होता था तो उसे पूरे साउथ अमेरिका से घूमकर थर्टीन थाउजेंड माइल्स कवर करना पड़ता था। पर नाइनटीन फोर्टीन में एक नए आर्टिफिशियल कैनाल ने अटलांटिक और पैसिफिक ओशन की इस दूरी को फाइव थाउजेंड माइल्स तक कर दिया। नॉर्थ और साउथ अमेरिका को जोड़ता हुआ इन दोनों ओशंस के बीच एक नैरो स्ट्रिप ऑफ लैंड है जिसे इस्थमस ऑफ पनामा कहा जाता है। इसी लैंड स्ट्रिप को कट करते हुए पनामा कैनाल नाम का ये artificial waterway international maritime trade का एक मेजर चैनल बन के उभरा। आज ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में दुनिया का मेजर ट्रेडिंग रूट एशिया के सराउंडिंग वाटर से होकर गुजरता है और इसका बर्डन अकेले malacca strait बियर करता है, जो इंडिया और पैसिफिक ओशन के बीच सबसे शॉर्टेस्ट सी रूट है। इसीलिए पनामा जैसा एक मैनमेड कैनाल का आइडिया काफी समय से चला आ रहा है। दोस्तों, करा या थाई कैनाल एक प्रपोज्ड एक सौ पैंतीस किलोमीटर कैनाल है जो करा इस्थमस को कट करते हुए गल्फ ऑफ थाईलैंड और अंडमान सी को जोड़ सकता है। बीजिंग दावा करता है कि अगर ये कैनाल ऑपरेशनल हो जाए तो वो स्ट्रेट ऑफ मलक्का से आने वाले एनर्जी इंपोर्ट्स के शिपिंग कॉस्ट को अस्सी परसेंट तक कम कर सकता है। वो इस प्लान को रिटायर्ड और सर्विंग थाई आर्म्ड फोर्सेस और इन्फ्लुएंशियल बिजनेसमैन के सपोर्ट नेटवर्क के थ्रू पुश कर रहा है। दोस्तों, सुनने में ये प्लान शायद नया लग रहा हो, लेकिन ऐसा नहीं है। सोलह सौ सतहत्तर में Thai monarch Narai the Great ने एक सपना देखा। उन्होंने एक इंजीनियर को सदर्न थाईलैंड में एक वास्ट वाटरवे को एक्सकेवेट करने की पॉसिबिलिटी को एक्सप्लोर करने के लिए भेजा। वो सियाम यानी प्रेजेंट डे थाईलैंड और बर्मा यानी म्यांमार के बीच एक डायरेक्ट ट्रेड रूट एस्टैब्लिश करना चाहते थे, लेकिन वह इंजीनियर खाली हाथ लौटा। ऐसा कोई भी प्रोजेक्ट लगभग नामुमकिन था। पर करा कनाल का आइडिया भी तभी से परसिस्ट करता आया है।
नाइनटीन्थ सेंचुरी में ब्रिटेन और फ्रांस ने भी ये डिसाइड किया कि ऐसा एक मैन मेड कैनाल बनना बहुत ही मुश्किल होगा, लेकिन इन दोनों यूरोपियन पावर्स को इसकी पॉसिबिलिटीज को लेकर काफ़ी उम्मीदें थीं। ब्रिटेन ने तो सियाम के राजा से ये प्रॉमिस करवाया था कि ब्रिटेन के अलावा वो किसी को भी डैम बनाने की परमिशन नहीं देंगे। नाइनटीन थर्टीज़ में जाके ये डर छाने लगा कि जापान इस कैनाल को बिल्ड करने की प्लानिंग कर रहा है। जापान के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था क्योंकि इस कैनाल के बनने से वो सिंगापुर में ब्रिटिश बेस को अवॉइड कर सकता था। पर ब्रिटेन और फ्रांस की तरह जापान भी इस प्लान को एग्जीक्यूट करने में सफल नहीं हुआ। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के आते आते फिर से थाई कैनाल को बिल्ड करने के आइडियाज इमर्ज करने लगे। ऐसी सिचुएशन में चाइना का राइज उसे इस प्लान का एक मेजर स्टेक होल्डर बनाकर सामने खड़ा करता है। चाइना की इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी और एक्सपेंशनिज्म उसे अपने ट्रेड लिंकेजेस को डाइवर्सिफाई करने में मजबूर कर रही है। दोस्तों, ये तो रही चाइना की बात, जिसे इस कैनाल से सबसे ज्यादा फायदा हो सकता है, लेकिन क्या थाईलैंड उसे लेकर उतना ही इंटरेस्टेड है? दोस्तों, वैसे तो इस कैनाल को बनाने के कई अटेम्प्ट्स किए गए हैं, लेकिन ये काफी कंट्रोवर्शियल भी रहा है। थाईलैंड के former king late Bhumibol Adulyadej ने इस प्लान को अपोज किया था क्योंकि उनका मानना था कि ये कैनाल थाईलैंड को दो हिस्सों में बांट देगा, जिससे सेपरेटिस्ट मूवमेंट और भी इंटेंसिफाई हो जाएगा। ट्वेंटी एटीन में एक थाई स्पोक्स पर्सन ने यह दावा किया प्राइम मिनिस्टर प्रायुत चान ओचा और थाई गवर्नमेंट के पास इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड कोई पॉलिसी मैप नहीं था। एक टाइम पे तो सी पैसेज का ये कॉन्सेप्ट थाई गवर्नमेंट द्वारा डिसमिस कर दिया गया था। वो किरा कैनाल के बदले थाईलैंड ब्रिज पर फोकस करने लगे, लेकिन जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी में शायद चाइनीज दबाव में आके थाई गवर्नमेंट ने उनचास मीटर की एक ad hoc parliamentary committee form की जो थाई प्रोजेक्ट की फिजिबिलिटी को स्टडी करने में लग गई। इस कमेटी ने ट्वेंटी ट्वेंटी में अपनी रिपोर्ट थाई हाउस के सामने पेश की ताकि उस पर डिबेट और वोटिंग हो सके, पर इस रिपोर्ट को रिजेक्ट किया गया। एक सौ तैंतालीस एमपीज इसके अगेंस्ट थे और एक सौ इक्कीस इसके सपोर्ट में। तिरेपन मेंबर्स ने वोटिंग से अब्सटेन किया था। फिर भी चाइना इस प्रोजेक्ट को लेकर काफी ऑप्टिमिस्टिक है और इसे स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा है। दोस्तों, तीन सदियों पुराने इस आइडिया को समय समय पे चर्चा में लाया गया है और खासकर तब जब थाई इकोनॉमी एक क्राइसिस की ओर बढ़ती हुई नजर आती है। कुछ ऐसा ही कोविड नाइनटीन पैंडेमिक के बाद हुआ। इस प्रोजेक्ट के सपोर्टर्स का मानना है कि थाई कैनाल के बनने से जॉब्स क्रिएट होंगी, जिससे थाईलैंड के इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट्स इंप्रूव होंगे, पर फिर भी ये थाई गवर्नमेंट के लिए एक प्रायोरिटी नहीं बन पाया है। पर रिसेंट टाइम्स में एक चेंज देखने को मिल रहा है। थाई पार्लियामेंट में इस कैनाल को लेकर डिस्कशंस इंटेंसिफाई हो रहे हैं। The diplomat के एक आर्टिकल के मुताबिक ट्वेंटी फिफ्टीन में China Thailand Kra infrastructure investment और डेवलपमेंट कंपनी और एशिया यूनियन ग्रुप के बीच कैनाल कंस्ट्रक्शन को लेकर एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया था। और पॉपुलर बिलीफ ये है कि ये सब चाइना के इन्फ्लुएंस के बगैर तो नहीं हो रहा है। तो आखिर चाइना इस प्लान को लेकर इतना सीरियस क्यों है?
दोस्तों, चाइना के लिए किरा कैनाल एक ड्रीम प्रोजेक्ट है जिससे वो इस रीजन में मैरीटाइम ट्रांसपोर्टेशन को इम्प्रूव करना चाहता है। बीजिंग का मानना है कि वो थाईलैंड को अपने इकोनॉमिक पोटेंशियल को एनहांस करने का मौका दे रहा है। चाइना का यह भी कहना है कि इस प्रोजेक्ट से लोकल रेसिडेंट्स के लिए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट होंगी। इसके अलावा यह भी कहा जा रहा है कि ये कैनाल ईस्ट एशियन कंट्रीज और आई ओ आर यानी इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के लिटोरल स्टेट्स को ग्रेटली बेनिफिट करेगा, क्योंकि उनके ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट काफ़ी घट जाएंगे। लेकिन हमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि चाइना के इन क्लेम्स के पीछे उसका ग्लोबल हेजेमन बनने का सपना छिपा हुआ है। malacca strait में आज भी यू एस और उसके अलाइज की प्रीडोमिनेंस है, जिसकी वजह से चाइना एक ऑल्टरनेटिव के लिए तरस रहा है। वैसे तो सी लेन्स और पोर्ट्स के अलावा भी बी आर आई प्लान में रोड्स, रेलवेज और ओवरलैंड कनेक्शन भी शामिल हैं, लेकिन क्योंकि एक मॉडर्न कंटेनर शिप तेईस हज़ार से भी ज़्यादा कंटेनर्स कैरी कर सकता है, इसलिए ट्रक्स और ट्रेन से उनका रिप्लेसमेंट फ़ायदेमंद नहीं होगा। ऊपर से ऑब्जर्वर्स की माने तो कई कंट्रीज जिनके थ्रू बी आर आई रूट गुजरने वाला है, उनमें कॉन्फ्लिक्ट और इनसिक्योरिटीज आने वाले सालों में भी बनी रहेगी, इसलिए उन्हें अवॉइड करने के लिए सी लेन ही प्रेफर्ड मीडियम ऑफ ट्रांसपोर्टेशन बना रहेगा। लेकिन कई एक्सपर्ट्स इस प्रोजेक्ट के इकोनॉमिक वायबिलिटी को लेकर डाउटफुल हैं। वो इसीलिए क्योंकि इसका estimated construction cost अट्ठाईस बिलियन डॉलर है और रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर को ऐड करें तो लगभग तीस बिलियन डॉलर्स एक्स्ट्रा। ये अमाउंट शायद टोल फीस के थ्रू रिकवर ना हो। इसके अलावा सिक्योरिटी, स्ट्रैटेजिक और एनवायरमेंटल कंसर्न्स भी हैं जिसे हम अगले सेक्शन में एक्सप्लोर करेंगे। दोस्तों, ये माना जा रहा है कि अगर बी आर आई सक्सेसफुल रहा तो वो साउथ ईस्ट एशिया के इकोनॉमिक और सिक्योरिटी लैंडस्केप को बदल कर रख देगा। जाहिर सी बात है कि ऐसे लार्ज स्केल प्रोजेक्ट के इम्प्लीकेशंस भी सीवियर होंगे। एशिया में कॉन्फ्लिक्ट्स की एक कॉम्प्लेक्स हिस्ट्री रही है और इसीलिए एक्सपर्ट्स का मानना है कि किरा कैनाल का कंस्ट्रक्शन अपने साथ कई चैलेंजेस लाएगा। थाईलैंड के लिए ये स्ट्रेटेजिकली बहुत भारी पड़ सकता है। किरा इस्थमस से गुजरता ये कैनाल इस आइलैंड नेशन को दो हिस्सों में बांट देगा, जिससे सदर्न थाईलैंड और भी वॉलेटाइल बन सकता है। दरअसल थाईलैंड के साउथ में कई सेपरेटिस्ट मूवमेंट चले आ रहे हैं। नॉर्थ में लोकेटेड बैंकॉक के लिए इन सदर्न बॉर्डर प्रोविंसेस को कंट्रोल करना और भी मुश्किल हो जाएगा। मलेशिया के साथ बॉर्डर शेयर कर रहे इन रीजन्स में सेपरेटिस्ट इंसर्जेंसी को फंड और असिस्ट करना आसान हो जाएगा। इसके अलावा इंटरनेशनल ट्रैफिक के साथ साथ ड्रग सिंडिकेट्स और टेररिज्म जैसे क्राइम नेटवर्क्स भी फ्लरिश करेंगे, जिससे थाईलैंड की नेशनल सिक्योरिटी खतरे में रहेगी। ऑब्जर्वर्स की माने तो चाइना का पार्टिसिपेशन इस कैनाल को मिलिटराइज कर देगा और इससे थाईलैंड की सोवरेनिटी अफेक्टेड हो सकती है।
सिर्फ थाईलैंड ही नहीं बल्कि क्रा कैनाल को डिफेंड करने के लिए चाइना कंबोडिया को भी इन्वॉल्व करेगा। कंबोडिया के कोकोंग और प्री सिहानोक प्रोविंसेस से क्रा इस्थमस सिर्फ पाँच सौ बीस किलोमीटर दूर है। अगर चाइना कंबोडिया के साथ उसके एयरपोर्ट्स और पोर्ट्स को यूज करने के एग्रीमेंट को सिक्योर कर पाता है तो इससे अंडमान सी में चाइनीज प्रेजेंस और इन्फ्लुएंस काफी बढ़ जाएगा। चाइना की स्ट्रैटेजिक और मिलिट्री प्रेजेंस बाकी बी आर आई कंट्रीज के लिए एक कंसर्न बन जाएगी और वो चाइना को बैलेंस आउट करना चाहेंगे। For example, India Malacca strait के करीब इंडोनेशिया के सबांग आइलैंड में एक नेवल बेस को लीज पे लेने की सोच रहा है, जिससे वो चाइनीज मूवमेंट्स को चेक कर सके। दूसरा मेजर कंसर्न है फाइनेंसेस। दोस्तों, हमें ये ध्यान में रखना होगा कि malacca strait का पैसेज फ्री ऑफ कॉस्ट है क्योंकि वो एक इंटरनेशनल सी पैसेज है, पर थर्टी बिलियन डॉलर के क्रा कैनाल को यूज करने के लिए हैवी चार्जेस लगेंगे, जैसे स्वेज और पनामा कैनाल दोनों में ही नॉर्मल साइज मर्चेंट वेसल्स पे five hundred thousand dollars extra लगते हैं। इसलिए malacca strait को यूज करने वाले शिप्स और वेसल्स शायद ऐसे एक्स्ट्रा कॉस्ट को बियर करने के लिए राजी ना हो। फाइनेंशियल वल्नरेबिलिटीज के बावजूद चाइना अपने फंड्स, कैपिटल और लेबर को इस कैनाल कंस्ट्रक्शन में डिवोट करने के लिए तैयार है, पर चाइना के इस कमर्शियल फुटप्रिंट की कीमत थाईलैंड को चुकानी पड़ सकती है और थाई इकोनॉमी एक डेट ट्रैप में फंस सकती है। सिक्योरिटी और फाइनेंसेस के अलावा शायद सबसे बड़ा कंसर्न है एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट एक्सपर्ट्स के मुताबिक क्रा कैनाल सदर्न थाईलैंड के एनवायरनमेंट और मैरीन इकोलॉजी को सीवियरली हैम्पर कर सकता है। इकोलॉजिकल इम्पैक्ट के साथ साथ इससे टूरिज्म और फिशिंग इंडस्ट्री से आ रहे रेवेन्यूज भी हर्ट होंगे। फाइनली, क्रा कैनाल रीजनल स्टेबिलिटी को अफेक्ट कर सकता है। आसियान मेंबर्स में डिफरेंसेस पैदा करके चाइना उनको कई कंटेंशियस इशू पे अपने बायलेटरल टाइज से मैनिपुलेट करने की कोशिश करेगा। फॉर एग्जाम्पल, वो साउथ चाइना सी में अपने इंटरेस्ट और हेजेमनी को और भी स्ट्रांगली पुश कर सकता है। इसलिए सिर्फ थाईलैंड ही नहीं बल्कि पूरे साउथ ईस्ट एशिया के लिए ये कैनाल एक बर्डन साबित हो सकता है। दोस्तों, अपने नेबरहुड में इंडिया चाइना रिलेटेड कोई भी डेवलपमेंट को बहुत क्लोजली फॉलो करता है। इंडियन अथॉरिटीज का मानना है कि क्रा कैनाल एक व्हाइट एलिफेंट प्रोजेक्ट बनके रह जाएगा। व्हाइट एलिफेंट का मतलब है ऐसा कोई भी एंटिटी जो यूजफुल से ज्यादा कॉस्टली हो। चाइनीज प्लान के रिस्पॉन्स में इंडिया अपने नेवल प्रेजेंस को और भी मजबूत करने में लगा हुआ है, जहां म्यांमार, पाकिस्तान और ईरान के पोर्ट्स के थ्रू चाइना अपने डोमिनेंस को कायम कर रहा है, वहीं इंडिया अपने आइलैंड टेरिटरीज में इंफ्रास्ट्रक्चरल अपग्रेड्स की तरफ आगे बढ़ रहा है ताकि साउथ चाइना सी की तरह उसे इंडियन ओशन में स्ट्रेटेजिक प्रॉब्लम्स ना फेस करने पड़े। टॉप इंडियन मिलिट्री ऑफिशियल्स के मुताबिक India Andaman and Nicobar islands में I N S कोहासा, शिवपुर और कैम्बल एयर स्ट्रिप्स को फुल फ्लेज्ड फाइटर बेसिस में तब्दील करना चाहता है। लक्षद्वीप में अगाती एयर स्ट्रिप को भी मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए अपग्रेड किया जाएगा ताकि Malacca strait, Bay of Bengal को और गल्फ ऑफ एडन तक अरेबियन सी को सिक्योर किया जा सके। यह आइलैंड टेरिटरीज इंडिया के लिए नए एयरक्राफ्ट कैरियर्स की तरह काम करेंगे, जिससे मेनलैंड के बियॉन्ड इंडियन नेवी अपने रीच को एक्सपैंड कर सकेगी। दुनिया के बिजिएस्ट सी लेन्स के करीब होने के कारण ये आइलैंड्स स्ट्रेटेजिकली बेहद इंपॉर्टेंट है। लेकिन एक प्रॉब्लम जो सामने आ रही है वो है क्रा कैनाल को लेकर इंडियन स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी में विवाद। एक साइड का ये मानना है कि चाइना के बी आर आई प्रोजेक्ट का हिस्सा होने के कारण थाईलैंड में ये कैनाल इंडिया के लिए एक long term maritime security issue बन जाएगा। वहीं दूसरा व्यू ये है कि इस कैनाल का कंस्ट्रक्शन इनएविटेबल है क्योंकि चाइना इस पे इन्वेस्ट करने के लिए तैयार बैठा है, इसलिए इंडिया को इसे एक थ्रेट के बजाय एक अपॉर्चुनिटी की तरह देखना चाहिए। नेशनल सिक्योरिटी प्लानर्स के मुताबिक इंडिया को इसके एडवांटेजेस को एक्सप्लोर करते हुए मलक्का या क्रा कैनाल की ओर जाने वाले वेसल्स के लिए ट्रांसशिपमेंट पोर्ट्स कंस्ट्रक्ट करने का सोचना होगा। इन पोर्ट से इंडिया सब्सटेंशियल रेवेन्यू जनरेट कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल, श्रीलंकन पोर्ट से कोलंबो को फॉरेन एक्सचेंज और स्ट्रेटेजिक लेवरेज दोनों ही मिलता है। ऑब्जर्वर्स का मानना है कि इन इंफ्रास्ट्रक्चरल अपग्रेड से इंडिया के आइलैंड टेरिटरीज को डुअल फायदा होगा। एक, वो इंडिया के इकोनॉमिक गेन्स को मैक्सिमाइज करने में मदद करेगा। दूसरा, इंडियन ओशन रीजन में इंडिया अपने मिलिट्री प्रेजेंस को एक्सपैंड और सिक्योर कर पाएगा। तो दोस्तों, ये थी एक एनालिसिस चाइना के प्रपोज्ड क्रा कैनाल पे। इस पूरे मुद्दे को लेकर आपका क्या ओपिनियन है? क्या इससे सच में इंडिया को कुछ फायदा होने की उम्मीद है या फिर बी आर आई की एक एक्सटेंशन की ही तरह लॉन्ग टर्म में ये इंडिया को हर्ट करेगा? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और जैसा कि वीडियो के पहले भाग में हमने डिस्कस किया कि इस वीडियो की यूपीएससी मेंस के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा रेलेवेंस है और उसी रेलेवेंस को देखते हुए एक क्वेश्चन हम आपके लिए छोड़कर जा रहे हैं जिसे आपको कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। And the question is, discuss China's plan to bypass its Malacca Strait dilemma. And with this question my friends, that's it for the video. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।